हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू आर चैनल वैन लाइफ इंजिन कपल आज हम आपके साथ एक न्यूज शेयर करना चाहते हैं कि हमने अपनी ड्रीम कैरवैन को 100 डेज में कम्प्लीट कर दिया है इसके लिए आप सभी का बहुत धन्यवाल अबिज — यूज हूँ हां नू यूज थे कर दो हिर लाइग विल रिप्सक्षार है नू, we will take you ad where we left in part 4 तो एक्टेंड आर लिव एक्टार लिविंड शेयर का सिट्सक्रीज़ ओढायले का। यह सीट 360 डिगरी घूम जाती है इसके अलावा हमने दुनों सीट्स को भी रिप्लेस करवाया है स्विल सीट के नीचे हमने अपना एलेक्ट्रिकल कमपार्टमेंट बिनाया है और इसके तीन में पार्ट है परस्टली रेल इसको हमने वर्टिकल बेड आयरन प्रेम के उपर वेल्ड किया है सेकेंडली ब्लॉक इसको हमने बेड के होरिजोंटल प्रेम के साथ वेल्ड किया है और फाइनली 12 वोल्ट लीनियर एक्ट्वेटर्स ये वेड को वर्टिकल लिप्ट देते हैं आएनली 12 वेल्ड वेल्ट वेल्ड के वेल्य। For navigation and entertainment purpose, we have also installed an infotainment system. Van के floor के लिए हमने PVC wooden flooring को select किया है. It is maintenance free and easy to install. For privacy at night, we have made customized blackout curtains. इन curtains के अंदर हमने insulating aluminum bubble foil को लगा रहा है, जो की van के temperature को maintain रख लेगा. इसके साथ ही हमने curtains की side में magnets लगाए हैं, जिससे curtains windows में easy to fix हो जाते हैं. Van को homely look देने के लिए हमने share curtains लगाए हैं और उसके साथ ही mosquito net curtains भी लगाए हैं. जाए हैं. जाए हैं. जाए हैं. ओवरलेंड जर्नी के टाइम, क्लीन वाटर के लिए हमने अंडर सिंग आरो सिस्टम को इंस्टॉल किया है किचिन के स्टोरिज स्पेस को बढ़ाने के लिए हमने स्पाइस जार्स को अपर कैबिनेट्स के नीचे फिक्स किया है तो करी extra fuel for our Overland Journeys we have installed a customized fuel carrier Many of our friends were asking about our water management. Just to update you on that, हमने वैन की नीचे 200 लीटर का water tank लगाया है, इसको हम gravity के थूप फिल करते हैं. वैन की रूफ में कम स्पेस होने की वज़ा से हमने वोल्डेवल सोलर प्लेट सिस्टम बनाया है. इसमें हमने 190 वाट की दो प्लेट्स को हिंजिस के साथ वेल किया है. वैन के मूब के टाइम में ये सोलर प्लेट्स प्लोज रहती हैं और हॉल्ड के टाइम हम इनको खोड़कर चार्ज कर लेते हैं. तो गिव सेफटी तो आर सोलर पैनल्स, वी अब कवर्ड दम वित तिन शीट्स, and to give an aesthetic look we have pasted artificial carpet grass on them. We hope you liked our van build series till now. Our van is ready and all set to roll for our first vacations from Delhi, Srinagar, Leh, Latak, Manali and back. We will look forward to meet you all someday on road. We will be back soon with more informative videos on van conversion and our experiences on our first family caravan vacation. We will really appreciate if you like, share and subscribe our channel. Till then stay safe and stay healthy. झाल झाल